हाय एवरीवन, सो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं हैबिट के ऊपर। किस तरीके से कंस्ट्रक्टिव हैबिट को, आदतों को अपनी लाइफ में आप डेवलप कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं। किस तरीके से आप अपने Routine को अपनी लाइफ में डेवलप कर सकते हैं। और ये हैबिट और Routine आपके कोई भी एरिया रिलेटेड हो सकता है, health, wealth, career, relationship, spirituality, self development, जो भी एरिया है जिसमें आप काम करना चाहते हो उसमें से कोई भी एरिया में हो सकता है। My name is Falgun Pathak और मैं और मेरी वाइफ Forum, हम लोग इस तरह के बहुत सारे वीडियोस को अपलोड करते हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर। सो हर हफ्ते हम लोग 2 से 3 वीडियो ऐसे self development के ऊपर you know हम लोग अपलोड करते हैं। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि रियल टाइम में जब जब हम लोग आपको वीडियो अपलोड करते हैं यूट्यूब में, आप उसको रियल टाइम में उस वीडियो को देख सकें और उसके कुछ प्रैक्टिकल टिप्स के जरिए बेनिफिट्स अपने लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकें। आप चाहो तो अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ भी इस चैनल को शेयर कर सकते हो। राइट, सो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। और आज का टॉपिक जिस तरीके से मैंने आपको बताया वो टॉपिक है किस तरीके से आप अपनी आदतों को डेवलप कर सकते हैं, हैबिट्स को डेवलप कर सकते हैं। राइट, हम सब लोगों को पता है कि लाइफ में कोई भी एरिया में कोई बड़े-बड़े चेंजेस करने हैं तो उसके लिए आपको हैबिट डेवलप करनी पड़ती है, आपको आदतों को डेवलप करना पड़ता है। राइट, क्योंकि कोई भी चीज जब तक हम लोग कंसिस्टेंट नहीं करते हैं, लगातार नहीं करते हैं, तब तक हम उसका रिजल्ट्स जो है एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, चाहे वो हेल्थ हो या चाहे कोई भी एरिया हो। राइट, सो स्टार्ट करते हैं कुछ प्रैक्टिकल टिप्स जो आपको हेल्प कर सकती है हैबिट को डेवलप करने में। सो इस 10 के 10 पॉइंट को बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये सारे के सारे प्रैक्टिकल पॉइंट्स हैं और ये आपको हैबिट को डेवलप करने में बहुत हेल्प कर सकता है। So let's start with the first point and this is one of my favourite step, one of my favourite and that is always start with baby steps. You know, आप में से काफी सारे लोगों ने काफी सारे लोगों को देखा होगा या खुद को एक्सपीरियंस किया होगा कि काफी बार हम लोग एक डिसीजन ले लेते हैं और उस डिसीजन के लिए एक्शन लेते हैं और उस एक्शन को कंसिस्टेंटली अप्लाई नहीं कर पाते। फॉर एग्जाम्पल, मुझे मेरे वेट के ऊपर काम करना है, राइट? मुझे मेरे वजन के ऊपर काम करना है, मैं चाहता हूं कि मैं मेरा वेट को रिड्यूस कर सकूं और एक दिन मैं इंस्पायर होके डिसाइड कर लेता हूं कि मैं रोज आधा घंटा या एक घंटा एक्सरसाइज करूंगा। I am sure आप में से बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा। और कुछ टाइम के बाद आपको लगता है 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन के बाद कि इसको मेंटेन करना डिफिकल्ट है और इवेंचुअली उस आदत को हम लोग छोड़ देते हैं।
So my first tip is always start with baby steps. Now what do you mean by baby steps? अगर आपको लगता है कि आपको हेल्थ के ऊपर काम करना है, आप एक्सरसाइज करना चाहते हो, you can start with 5 Surya Namaskar, right? या 5 मिनट की एक्सरसाइज या 10 मिनट की एक्सरसाइज। जो भी चीज जितना टाइम आपका माइंड एक्सेप्ट कर सके वहां से आप स्टार्ट कीजिए और उसको कंसिस्टेंट करने की ट्राई कीजिए। सो स्मॉल स्टेप्स या Baby Steps लेने से फायदा क्या होता है? सो नॉर्मली समझिए कि आदत हम लोग किस तरह से डेवलप करते हैं। जब भी कोई चीज का डिसीजन लेते हैं, कोई एक्शन लेते हैं, इमीडिएटली हमारा माइंड उसको इवैल्यूएट करता है। और काफी बार अगर ड्यूरेशन लंबा है, इवेंचुअली हमारा माइंड जो इसको गिव अप कर देता है। लेकिन सोचिए, अगर मैं डिसाइड करता हूं 5 मिनट कोई चीज करने के लिए, 2 मिनट कोई चीज करने के लिए, या 2 या 3 एक्टिविटीज करने के लिए, तो हमारे माइंड के लिए उसको एक्सेप्ट करना बहुत इजी हो जाता है। So always always start with baby steps. और ये बेबी स्टेप कितने भी हो सकते हैं जितना आपका माइंड एक्सेप्ट कर सके आपके एक्सपीरियंस के बेसिस पे। Let me go to this second. कोई भी हैबिट तक काम नहीं करता है जब तक वो आपका एक Routine नहीं बन जाता, राइट? इनफैक्ट हैबिट को ही आप Routine से you know, आप उसको रिप्लेस कर सकते हो वर्ड को, दोनों को एक दूसरे का सिनोनिम मान सकते हो। हैबिट क्या है at the end of the day? जो चीज आप कंसिस्टेंटली करो और उसको कंसिस्टेंटली करने के लिए वो एक आपके Routine में सेट होनी जरूरी है। For example, it's like brushing a teeth. अगर मैं अपने टीथ को ब्रश करता हूं, मैं कभी भी ये नहीं सोचता हूं, हम में से काफी सारे लोग, हम में से सारे लोग कभी भी ये नहीं सोचते हैं कि आज मैं उठा और आज मेरा मूड अच्छा नहीं है तो मैं आज ब्रश नहीं करूंगा, राइट? इररिस्पेक्टिव हमारा मूड कैसा है, इररिस्पेक्टिव हम लोग कैसा इमोशन फील कर रहे हैं, हम लोग ब्रश करना कभी भी नहीं भूलते। क्यों? क्योंकि वो हमारा एक Routine बन चुका है। तो हमारा एंडेवर यही होना चाहिए कि जो भी हैबिट को हम लोग डेवलप करने जा रहे हैं वो हमारे Routine के अंदर एडजस्ट हो जाए, right? So the second tip is try to develop a routine. आप देखिए कि उस हैबिट को आप Routine में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। Let's go to the third tip. There is no harm to use the technology. आज की डेट में मोबाइल फोन हमारे पास है और you know I still remember कि मैं जब इनिशियली जब मैंने और मेरे मैं, मैंने और Forum ने जब लाइफ कोचिंग की जर्नी स्टार्ट की थी आज से करीब डेढ़ साल पहले, there are lot of task जो मेरे लिए एकदम नए थे और उसको एक हैबिट में डेवलप करना मेरे लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट था। एक Routine में डेवलप करना बहुत important. And I still remember I used to set reminders. कुछ चीज़ें जो मुझे अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन मुझे पता था कि ये चीज़ मेरे बिजनेस के लिए, मेरे कोचिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके लिए मैं रिमाइंडर सेट करता था। So you can set your reminders जो आपको रिमाइंड करवाता रहे कि yes this is the time, मुझे ये चीज़ करनी है, right? So set reminders, use of the technology. Let me give you the fourth step. और हम में से काफी सारे लोग काफी सारी आदतों को कंटिन्यू नहीं कर पाते क्योंकि हमारा माइंड उसके अंदर कोई रिवॉर्ड नहीं देखता है, राइट? फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई चीज एक हफ्ते तक की, right? Let's take a simple example of exercise या let's say reading a book. आपने डिसाइड किया, आपने रोज दो दो पेजेस, दो दो सिर्फ दो दो पेजेस पढ़ना चालू किया, आपने एक हफ्ता यू नो इसको कंसिस्टेंटली मेंटेन किया। Now it is the time to reward yourself. Now this reward can can be of any size, वो छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। It could be as small as के यू नो मैंने मूवी देख लिया, या मैंने अपनी कोई फेवरेट मूवी देख ली, या तो मैं कोई अच्छे रेस्टोरेंट में गया। It's very important कि आप अपने आप को रिवॉर्ड करें, राइट? आप में से काफी सारे लोगों ने ग्रेटिफिकेशन, इंस्टा ग्रेटिफिकेशन के बारे में सुना होगा, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन। सो सिमिलरली हमारे माइंड को एक आदत होती है, जब हम कोई चीज करते हैं और उसका कोई रिजल्ट मिलता है, आप अपने माइंड को कैसे कन्वे करेंगे कि you are working in a right direction, you are going in a right direction? That is simply by rewarding yourself, because your mind will remember कि आप जो ये दो दो पेजेस रोज बुक के पढ़ रहे हैं या तो छोटी छोटी चीजें कर रहे हैं अपने हेल्थ के रिलेटेड, वो आपने सही डायरेक्शन में करना स्टार्ट किया है। It's a reward, it's a sign because आपने अपने आप को रिवॉर्ड दिया है, right? So it's a very powerful reward yourself, right? कोई भी छोटा या बड़ा आप रिवॉर्ड दे सकते हो। Point number five, extremely important. आज की डेट में हम लोग बात कर रहे हैं हैबिट के बारे में, Routine के बारे में, कंसिस्टेंसी के बारे में।
I will say two things which are related to this fifth point. Number one is don't try to be perfect, right? जब हम लोग हैबिट डेवलप करने जाते हैं, हम लोग आदत डेवलप करने जाते हैं, जरूरी नहीं है कि आप जो आदत डेवलप करोगे वो without break consistently long term तक चलेगा। In fact in majority of the cases initially you will feel कि आप कुछ दिनों के बाद यू नो आपने गिव अप कर दिया या तो एक दो दिन आपने ब्रेक कर दिया, which is absolutely fine. We all are human being, so we need to be patient. धीरज, हमें अपने आप के अंदर पेशेंस रखनी है कि, और क्वाइट पॉसिबल कि मैं अगर कोई चीज पाँच दिन कर रहा हूँ, छह दिन कर रहा हूँ, सात दिन कर रहा हूँ और बीच में एक दिन दिन मैंने करना बंद कर दिया, it's absolutely fine, it's absolutely natural. You need to be patient. और आपको ये देखना है कि अगर मैंने क्विट किया है, now it is a time to start again, right? So be patient and never give up. I think दो, ये दोनों पॉइंट एक दूसरे के साथ रिलेटेड पॉइंट्स है, इसलिए मैंने दोनों पॉइंट एक साथ कवर किए। So be patience, have patience, right? अच्छी चीज आने में आप लोगों ने सुना होगा कि टाइम लगता है, पेशेंस रखना पड़ता है। Let's go to the sixth point. And if you talk about any practical suggestion, this is one of my most practical suggestion to you. Have accountability partner. Now, what do you mean by accountability partner? Find out आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके कोलीग में या आपकी कम्युनिटी में कोई एक, कोई भी एक ऐसा है जिसके साथ आप Accountability Partner बन सकते हो और उसको आप अपना Accountability Partner बना सकते हो, correct? So it's again a very good part, क्योंकि काफी बार ऐसा होगा कि जब आप गिव अप कर दोगे तब आपका Accountability Partner जो है आपको मोटिवेट करेगा, आपको इंस्पायर करेगा उस चीज को कंटिन्यू करने में। सिमिलरली सामने वाला बंदा वो अगर कहीं पे ब्रेक हो जाता है या कहीं पे गिव अप कर जाता है तो वो आप भी उसको चार्ज्ड अप कर सकते हैं उस चीज में आगे बढ़ने के लिए, राइट? सो Accountability Partner, और ये Accountability Partner कोई भी हो सकता है, your friend, your colleague, your family member could be anyone, right? आप पूछिए, आपके आजू बाजू पूछिए, और आप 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 जिसको ट्रस्ट कर सकते हो, जिसको आपको लगता है कि मैं इसको ट्रस्ट कर सकता हूँ, मैं उसको अपनी सारी बातें बता सकता हूँ, और उसको बताइए कि दिस इज द ऑब्जेक्टिव और तुम्हें मुझे इस चीज़ के बारे में रिमाइंड करवाना है, जब भी हम लोग मिले तुम्हें मुझे इसके बारे में पूछना है कि इसका प्रोग्रेस क्या है, तुम इस हैबिट के ऊपर काम कर रहे हो, इस आदत के ऊपर काम कर रहे हो, क्या तुम इसको कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हो कि नहीं। So accountability partner, again it's a very very practical suggestion which I can give you. Let's go to the next.
Okay, so, um, in NLP, neuro linguistic programming, जब भी मैं न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का सेशन करता हूँ कम्युनिटी के साथ, I always talk about the anchoring, और आप में से काफी सारे लोगों को पता भी होगा। So what do mean by anchoring? Anchoring का मतलब होता है, स्पेशली यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट में मैं बात करूँ, सो जब भी आपको कोई नई हैबिट, नई आदत को डेवलप करना है, आप देखिए कि क्या आप उसको अपनी एग्जिस्टिंग हैबिट के साथ लिंक कर सकते हैं कि नहीं, right? So for example, like brushing your teeth, right? So अब brushing a teeth, it's a very good routine, it's a very good habit जो आप कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हो। अगर आप जो भी नई आदत जिसके ऊपर काम करना चाह रहे हो उसको एग्जैक्टली इसके साथ एंकर कर पाओ, विच मींस इसको रेफरेंस पॉइंट में रखते हुए इमीडिएटली करना स्टार्ट करो, the chances are very very high कि आप बहुत इजीली उस हैबिट के ऊपर काम कर पाओगे, right? For example, say suppose you decide के immediately after brushing my teeth, right, I will go for a walk. आपने क्या कर दिया, एक Routine में उसको कन्वर्ट करने की, आपने उसको एक Routine में कन्वर्ट कर दिया। Now it becomes very easy, क्योंकि the moment you will brush your teeth, your mind will collect, your mind will remind you कि भाई अभी it's a time you need to go for a walk. So anchoring an existing habit again is very useful. Let me give you the eighth tip, and I think, uh, ये सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है हैबिट को डेवलप करने में, और that is never ever give up. Do not give up, correct? Uh, मैंने इससे पहले के कुछ वीडियोस के अंदर भी मैंने इस एग्जाम्पल को दिया है और मैं वापस एक बार इस एग्जाम्पल को रिपीट करना चाहूँगा कि आप देखिए, आपने अपनी लाइफ में जो भी अच्छी-अच्छी आदतें डेवलप की है वो कैसे डेवलप की है, राइट? फॉर एग्जाम्पल, आप बाइसिकल सीखना आपने चालू किया, तो वो बाइसिकल सीखना कैसे चालू किया? आप बाइसिकल में, आप साइकिल के ऊपर सबसे पहले जब आप चला रहे थे, आप गिरे, आप वापस उठे, वापस चलना चालू किया, वापस गिरे, वापस उठे, वापस चलाना चालू किया। ये चीज आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट हैबिट के लिए वेरी वेरी कॉमन है। आप देखो इसको कॉमन तरीके से आप देखोगे, जो भी हैबिट्स के ऊपर आपने काम किया, जो भी आदत के ऊपर आपने काम किया, आप सब चीजों में, सब जगह पे इसको कॉमन तरीके से देख पाओगे, right? So never ever give up, it's absolutely fine. जब भी आप कोई नई चीज के ऊपर काम करोगे, आप क्विट करोगे, बीच में ब्रेक होगा, and that is absolutely fine. Do not give up. और आप ये देखो कि मैंने 5 दिन किया था, 2 दिन ब्रेक हुआ, तो वरीज, मुझे फिर से स्टार्ट करना है। ओके, अगेन मैंने 5 दिन किया, अगेन मैंने 6 दिन किया, अगेन 7 दिन किया, अगेन ब्रेक किया, that's perfectly fine. So try to see ओवरऑल पूरे एक महीने में आपने कितना दिन किया, राइट, या पूरे साल में आपने कितने दिन किया। And always try to compare yourself. आप पास्ट में वो कभी नहीं करते थे और अभी आपने दस दिन करना चालू किया, पाँच दिन करना चालू किया, which means it's a definitely a progress. अपने पास से उसमें चीज़ में काफ़ी सारा प्रोग्रेस किया हुआ है। So never give up. I think इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके थे जब हम लोग बी पेशेंस के बारे में, Be Patient के बारे में बात कर रहे थे, right. And the ninth point is anything and everything, जो भी चीज आप करते हो लाइफ में, अगर आप उसको ट्रैक नहीं करोगे, आप उसको मेजर नहीं करोगे, तो उसके ऊपर आप एक्सेल नहीं कर पाओगे। सो, जो भी चीज के ऊपर काम करना है, जो भी हैबिट को आप डेवलप करना चाहता है, आपके पास एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म होनी चाहिए जिससे आप उसका प्रोग्रेस को टाइम टू टाइम नाप सके या तो मेजर कर सके, right. So for example say suppose आप हेल्थ के अगर एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं या रीडिंग के बारे में बात करते हैं, कोई भी कंस्ट्रक्टिव हैबिट के बारे में बात करते हैं, राइट, तो ट्राई टू फाइंड आउट, आप एक कैलेंडर जैसा बनाइए या एक डायरी जैसा मेंटेन कीजिए एंड आप उसको डेली टिक मार्क करते जाइए कि मैंने कितने कितने दिन इस चीज को किया। फॉर एग्जाम्पल, आज मैंने पांच सूर्य नमस्कार किए, मैंने टिक कर दिया, मैंने कल किया था, कर दिया। तो इस तरीके से जब आप उसको मेजर करोगे तो chances are very very high कि आप उस हैबिट को डेवलप कर पाएंगे। And let's go to the tenth point, और दसवां पॉइंट है देयर इज नो हार्म, जब भी चाहिए आप किसी की हेल्प ले सकते हैं, राइट। Seek support. आप देखो, आप आपके आजू बाजू देखो जो आपको हेल्प कर सकता है आपकी फैमिली के अंदर, या ऐसे लोग जिन लोगों ने इस हैबिट को डेवलप किया है, आप उससे सपोर्ट भी ले सकते हो। There is no harm, nobody is perfect. कोई एक एरिया में स्ट्रांग हो, कोई आदमी कोई दूसरे एरिया में स्ट्रांग है, और अगर मुझे उस हैबिट को अपनी लाइफ में इनकलकेट करना है, डेवलप करना है, तो मुझे उसका मॉडल फॉलो करना पड़ेगा। It is as simple as that, right. So this are the ten powerful tips जो आपको हेल्प करेगा हैबिट को डेवलप करने में। आई एम श्योर आप लोगों ने इसके थ्रू you know कुछ नोट्स बनाए होंगे और इसमें से कुछ चीज़ों को आप प्रैक्टिकली करके देखोगे कि किस तरीके से इसको प्रैक्टिकली आप इंप्लीमेंट कर सके, राइट। सो इस तरीके से वीडियोस जो है हम लोग रेगुलरली हर हफ्ते में दो से तीन यूट्यूब पे पोस्ट करते जा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जितने भी वीडियोस है आपको रेगुलर टाइम पे मिलते जाएं, और अगर आप बेल आइकन दबाएंगे तो आपको रियल टाइम में नोटिफिकेशन मिलेगा। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर अगले वीडियो में।